तो लेपर्ड का पग मार्क है, एकदम गाड़ी के नज़दीक में है, ये लाइन से जा रहा है ना ये लेपर्ड। ये कई बार मैंने आपको दिखाया जंगली रिजॉर्ट के रास्ते में, तो यही साइज़ का होता है। दोस्तों अभी हम जा रहे हैं पहले मोरघट्टी रेस्ट हाउस, उसके बाद सामान रख के आज हमारा नाइट स्टे अंदर है जंगल के, फिर हम safari करेंगे। क्योंकि मेरा माइक मेरे सूटकेस में रखा है तो माइक तब निकाल लूँगा। ये हमारे गाइड साहब, क्या शुभ नाम है?
चंद्रमोहन सिंह नेगी।
ये चंद्रमोहन सिंह नेगी जी हैं। और ड्राइवर साहब आपका नाम क्या है?
जी सर, अर्जुन सिंह।
अर्जुन सिंह जी हैं। दोस्तों जो पाखरो safari गेट है उससे दस किलोमीटर अंदर है मोरघट्टी, और wildlife काफ़ी नज़र आ जाती है उसके चारों तरफ। तो देखते हैं आज हमें कितनी दिखती है। अभी एलिफेंट डंग तो दिख गया अभी, तो प्रॉपर जब मैं safari करूंगा तो माइक वगैरह लगा लूंगा, क्योंकि मैं अभी निकालना भूल गया हूँ सूटकेस से। तो बहुत खतरनाक tusker है, अभी पीछे भागता है। ये जूम जो आप देख पा रहे हो ये अपने सैमसंग की वजह से है, एकदम काफ़ी एकदम नज़दीक नहीं। और ये मैंने ट्वेंटी एक्स कर दिया। ये देखो आप कितने बड़े टस्क हैं। इसका राइट टस्क मुड़ा हुआ है और पीछे पूंछ भी दिख रही है हमें, आगे के पैरों के नाखून और जो इसके जो लिप होता है ना, देखिए थोड़ा सा पैर इसने उठाया। ये उठाने का जो तरीका होता है ना, ये चार्ज का तरीका भी होता है जब ये पैर उठाता है। दोस्तों ये tusker चार्ज करने के मूड में है, ये बार बार हवा में सूंड उठा रहा है, हमारी तरफ देख रहा है, और बीच पे इसने पूंछ भी टेढ़ी करी थी, पैर भी मोड़ा था, कान आगे करने बाकी। देखिए ये इसकी सूंड का डायरेक्शन देखिए, कान हाँ आगे नहीं किया, जैसे ही आगे करेगा ये देखिए इसने हमारी तरफ फेस किया।
कान भी खुले हुए हैं।
अब ये बिल्कुल जायज़ा ले रहा है कि इस पर अटैक करूं कि नहीं करूं। हम काफ़ी दूर हैं, उसको डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं। आप देखिए हमारा डिस्टेंस इतना है। ये देखिए इसकी आंखें, और इसको टेम्पोरल वो निकल भी रहा है फ्लूइड। ये मस्त पीरियड में है, बड़ा ख़तरनाक है। देखिए इसकी, जो मैं हमेशा अपने वीडियो में बताता हूँ कि उसकी कान और आँख के बीच से फ्लड आता है, वो आ रहा है, इसको टेम्पोरिन बोलते हैं। और ये घने जंगल में खुला tusker है, ये कोई वीडियो वैसा नहीं है। ये जो मैंने अपना एस ट्वेंटी फोर लिया उसका उद्घाटन हो गया, इतना क्लोज़अप शॉट आपको देखने को मिल रहा है कि हम उसकी आंखें भी देख पा रहे हैं, कान कटे हुए हैं, पैर मोड़ लिया उसने।
पैर मोड़ लिया इसने। हम्म,
ये देखिए इसने पैर मोड़ा, ये चार्जिंग मोड है। अब भारद्वाज जी हमारे डर रहे हैं, लेकिन ये ये देखिए पूंछ मोड़ी, ये सारे साइन हैं दोस्तों।
चलो चलें। अच्छा उधर जा रहे हैं। हम्म।
ये आया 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 आया, ये देखिए, ये एकदम, ये इसने सारे साइन दिखाए जो मैं आप लोग को वीडियो में बताता हूँ, सामने लाइव दिख रहा है सब कुछ। ये बिल्कुल घुमा था, ये आ गया आ गया, ये देखिए ये देखिए, वो आगे से आ रहा है, उसको रास्ता मालूम है, उसको मालूम है कि ये देखिए दोस्तों लाइव चार्ज आपने देख लिया। और वो आगे से आता है, उसको शॉर्टकट मालूम होते हैं हाथी को।
इवन ये रास्ता अगर आगे जाएगा ना भैया, दांत वाला हाथी है, दांत वाला, दांत वाला हाथी है, दांत वाला हाथी यहीं पे है। ये लोकल, ये रेजिडेंट्स रहते हैं। वो चिल्ला है, चिंगाड़ा, वो चिंगाड़ा, और वो अभी हमें देख रहा होगा झाड़ियों के बीच से। वो भी रुक गए। वो शॉर्टकट लेके हाथी को ये भी मालूम होता है कि रास्ता कहाँ से मुड़ने वाला। अरे पत, आ, यहाँ से आ रहा है, यहाँ पे है, बिल्कुल हमारे पीछे आ रहा है, यहीं पे, यहीं पे है दोस्तों। वो हमें पीछा कर रहा है, बाइक वालों के पीछे नहीं। यहाँ पे जिसने तोड़ा कुछ, हाँ शॉर्टकट में आ रहा है वो। तो आज दोस्तों आपने देख लिया लाइव चार्ज कैसे करता है tusker, और वो भी मस्त पीरियड वाला, जो कि बिल्कुल पागल होता है, कुछ भी कर सकता है वो। इनमें दोस्तों जो यंग मेल होते हैं उनका मस्त पीरियड एक दो महीने रहता है, और जो बूढ़े या थोड़ा जवान हो चुके हैं बीस पच्चीस साल के, उनका छः छः महीने रहता है मस्त पीरियड। दोस्तों Red jungle fowl है, जंगली मुर्गा, ये बहुत ही खूबसूरत होता है। इसमें कई तरह के होते हैं। ये अंदर घुस गया। एक खलीज फीजेंट भी होता है, लेकिन ये भी बड़ा सुंदर होता है, लेकिन ये शर्मीला था, भाग गया। दोस्तों मोर घट्टी विश्राम गृह ये अठारह सौ नब्बे में बनाया गया था, और ये मिक्स्ड फॉरेस्ट है यहाँ पे। Sambar, spotted deer, blue bull, wild boar, sloth bear, हाथी और tiger यहाँ बहुत ज़्यादा है। लिखा हुआ अच्छी आबादी है, बर्डिंग भी बहुत अच्छी है यहाँ पे। और हम हैं मोर घट्टी यहाँ पे। एंटर हमने किया था यहाँ से, पाखरो ये है। इतना फॉरेस्ट करके हम बिल्कुल इसके लास्ट में आ गए हैं, इसके बाद यू पी है तो। और फिर अभी हम safari पे जाएंगे। ये देखिए आप थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू, ये पूरा इलेक्ट्रिक फेंसिंग से कवर्ड है। आप देख रहे हो जंगल कितना डेंस है। और ये है हमारा फॉरेस्ट रेस्ट हाउस। हम लोग ये खड़े हुए हैं मोर घट्टी फॉरेस्ट रेस्ट हाउस में, Jim Corbett National park में। और अभी हम जब जंगल के अंदर आ रहे थे, क्योंकि ये एकदम जंगल के एंड में है, ये घने जंगल में। अभी हम safari करने जाएंगे, दो safari करनी है, लेकिन यहाँ तक आने में ही एक safari हो जाती है। तो हमें एक tusker मिला, और वो क्योंकि ये मैंने जिस कैमरे से शूट कर रहा हूँ अभी आपको बताया था, एक शॉर्ट्स भी आ रहा था कि S twenty four ultra five hundred twelve G B, तो इसका उद्घाटन अभी हो गया और पूरा पैसा वसूल हो गया। रीज़न क्या है कि tusker हमसे सौ मीटर की दूरी पर था, और जैसा मैंने अपने कई वीडियो में बताया है कि tusker जो चार्ज करता है तो पैर मोड़ता है, पूंछ टेढ़ी करता है, सूंड से जायज़ा लेता है और कान आगे करता है। तो वो खड़ा होके देख रहा था। पहले तो एक सांबर डियर आया, ये सारा कैमरे में रिकॉर्ड हुआ, आप मेरे वीडियो पर देखोगे, वो भाग गया। उसके बाद वापस लौट के आया। फिर एक तरह से समझ लो कि वो लाइव डेमो दे रहा था जो जो मैं बोलता हूँ। तो उसने पहले पैर मोड़ा, मैंने इसके जूम से पैर पे फोकस किया, फिर उसने पूंछ मोड़ी, मैंने वो फोकस किया। मैंने कहा एक बार सूंड पहले मोड़ चुका था, फिर मैंने कहा बस एक कान आगे करने वाला चार्ज करेगा, और उसके बाद उसने एकदम से कान आगे करके चार्ज किया। और चार्ज भी हमारी डायरेक्शन में ही किया, जिस डायरेक्शन में हमें भाग के जाना था, मतलब उसको रोड पता था। मैंने कई वीडियो में यह भी बताया है कि हाथी को मालूम होता है कि किस रोड पे जाना है, और वो लंबा चक्कर काट के पहले से खड़ा मिलता है। तो उसे मालूम था कि जब हमारी तरफ भागेगा तो हम भाग जाएंगे, तो उसने ऐसा डायरेक्शन लिया। हम थोड़ा आगे गए, बाइक वाले कोई आ रहे थे, क्योंकि जो अंदर रहते हैं जो लोग ना, उनका वो फॉरेस्ट वाले वो बाइक से ही आते जाते हैं, उनको भी हमने अलर्ट किया। और उसके बावजूद उसका बाइक पे फोकस नहीं था, बाइक वाले वहाँ चले गए, उसका फोकस हमारे ऊपर था। उसने लकड़ी तोड़ी हमारे पास में, यानी झाड़ियों के पीछे से हमारा पीछा कर रहा था। फिर हम आगे निकल आए। इतना बढ़िया। मैंने देखिए, मैंने आपको हमेशा बताया कि wildlife का अस्सी परसेंट नॉलेज तो पढ़ के आता है, बीस परसेंट नॉलेज ही प्रैक्टिकल आता है। मेरे ऊपर हाथी ने चार्ज किया है, लेकिन इतना बढ़िया डेमो नहीं दिया था, इतना बढ़िया जूम नहीं था। मैं अपना जो sixty five x zoom Canon वाला कैमरा यूज़ करता था वो हैंडी नहीं होता ना, जब तक निकालो और वो करो सब चीज़ निकल जाती है। तो ये क्योंकि हैंडी था तो सारी चीज़ें पहली बार लाइव कैमरे में रिकॉर्ड हुई जो मैं बोला करता था, आप देखोगे।
दोस्तों अभी हम जा रहे हैं safari के लिए, आफ्टरनून safari, और जहाँ पे अभी हम खड़े हैं इसका नाम है Morghatti forest rest house. ये Jim Corbett National park के अंदर है और यहाँ आने के लिए आपको safari कंपलसरी है कि आपको दो safari बुक करके आना होगा। बुकिंग बड़ी आसान है। दोस्तों Jim Corbett National park के बारे में आपने सुना है कि दो सौ सत्तर tiger हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग जानते हैं कि रामनगर से safari करोगे तो ही दो सौ सत्तर tiger है, ऐसा नहीं है। Jim Corbett National park बहुत बड़ा है। एक रास्ता उसका कालागढ़ की तरफ से खुलता है, जो जहां जाने का एक्सेस है कोटद्वार से। और जब जिम कॉर्बेट के दो सौ सत्तर टाइगर्स की आप बात करते हो, या मैं tiger की बात इसलिए कर रहा हूं कि लोगों का अट्रैक्शन tiger की तरफ ही होता है। जंगल में बहुत सारे जानवर होते हैं, बहुत सारी ब्यूटी होती है, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों का फोकस tiger के ऊपर होता है। Jim Corbett National park ही वो नेशनल पार्क है जहां सबसे ज़्यादा, एक ही नेशनल पार्क में सबसे ज़्यादा tiger हैं। तो जो दो सौ सत्तर tiger गिने गए, वो पूरे जिम कॉर्बेट को मिला के गिने गए। चाहे आप Jhirna gate, Bijrani gate, Durga Devi gate और ढेला safari गेट, या जिम कॉर्बेट के बगल में एक दूसरा फॉरेस्ट है जो कि जिम कॉर्बेट का पार्ट नहीं है, मैंने उसकी safari करी है, फाटो जोन, ये जिम कॉर्बेट का पार्ट है। ये Morghatti forest rest house Pakhro zone, Pakhro zone से होकर रास्ता आना पड़ता है। ऐसे कई सारे हैं, और रथुआ ढाबा और कई सारे हैं। अगर आप जिम कॉर्बेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे, मेरे ख्याल से Corbett online dot G O V dot in ऐसी कुछ वेबसाइट है, आप गूगल कर लेना। उसके अंदर जब फॉरेस्ट रेस्ट हाउस बुकिंग का ऑप्शन आता है तो आप इसकी भी बुकिंग कर सकते हो। एकदम डेंस फॉरेस्ट में है। ढिकाला के आसपास सुल्तान है, सर्पदुली है, खिनानौली तो खैर वी I P है, वो मेरे ख्याल से नॉर्मल गेस्ट के लिए बुकिंग नहीं होती, और एक गैरल है। तो सारे लोग का फोकस क्या होता है, वहाँ बुक कर लें। वो बुकिंग खुलते साथ ही मार्च तक के लिए सोल्ड आउट हो जाती है। मेरा आपने देखा है कि मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि कई लोग मुझे फ़ोन भी करते हैं, मैसेज करते हैं कि wildlife के बारे में जो आपसे जानकारी मिलती है और लोग प्रेरित होते हैं। आज भी किसी का फ़ोन आया था कि आपके वीडियो देख के लोग प्रेरित होते हैं wildlife जाने के लिए, और मैं गलत बात बोलता भी नहीं। मैंने रिसेंटली दुधवा की safari करी थी, मैंने बताया था देखिए आप दुधवा आइए, बहुत अच्छा है। अभी रिसेंटली न्यूज़ थी कि काफ़ी लोग आ रहे हैं। तो यहाँ का ये बहुत कम लोगों को मालूम है, बहुत सारे लोगों को मालूम भी है, लेकिन अगर इतना ही मालूम होता तो यहाँ दो कमरे हैं, एक कमरा खाली नहीं होता। अभी एक कमरा खाली है, डेंस फॉरेस्ट के अंदर है, इलेक्ट्रिक फेंसिंग से कवर्ड है। आप पीछे बैकग्राउंड देख रहे हो, घना जंगल है। यहाँ तक आने में ही हमें tusker मिल गया, उसने चार्ज भी किया और वो वीडियो में आप देखोगे। तो अगर आप फॉरेस्ट को एंजॉय करना चाहते हो, जैसे मैंने बोला था, तो अगर Jim Corbett National park घूमना है तो आप रामनगर से भी जाओ, लेकिन कभी आप इस तरफ से भी आओ। यहाँ आपको बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। ये मैंने बुकिंग कल कराई, मुझे आज की बुकिंग मिल गई। और इसके चार्जेस भी मैं आपको बता दूं, वीकडे में चार्जेस करीब हज़ार रुपये कम है। दो लोगों की, अगर दो लोगों की बुकिंग आप कराते हो वन नाइट की, तो safari के साथ रफली रफली आपको सारा खर्चा मिला के बारह हज़ार में पड़ जाता है। आ, मेरे ख्याल से फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का रूम है, सिक्स थाउजेंड समथिंग की दो safari हैं, आफ्टरनून और मॉर्निंग। गाइड चार्जेस आठ सौ आठ सौ दो safari के हो गए सोलह सौ रुपये, और उसके अलावा कुछ एंट्री फीसेस वगैरह है इस तरह से। और यहाँ आने के लिए आपको राशन लेके आना पड़ता है मार्केट में। वो अगर आप अपने जो जीप जीप आपको अलॉट होगी ना, ड्राइवर साहब से बोल दोगे तो वो भी ला देंगे, उनको आप पैसे दे दोगे। यहाँ कुक अवेलेबल होते हैं, आप उनको सामान दोगे, वो खाना बना देंगे। तो रफली एक नाइट का दो safari मिला के बारह हज़ार के आसपास है, साढ़े ग्यारह बारह हज़ार रुपये। अगर एक एक्स्ट्रा पर्सन हो जाता है, आप मान के चलो कि दो हज़ार बढ़ेगा इसमें, और तीन लोग यानी फोर्टीन थाउजेंड के आसपास होगा और तीन लोग का हो जाएगा, क्योंकि जीप तो वही होने वाली है।
और जो जंगल की फील, क्योंकि ये Jim Corbett National park ही है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर दो सौ सत्तर tiger जो जिम कॉर्बेट के हैं तो वो सारे गिने गए हैं, यहाँ के भी गिने गए हैं, रामनगर साइड के भी गिने गए। तो अगर आप जंगल के अंदर स्टे करना चाहते हो और आप परेशान हो कि आपको ढिकाला के आसपास सुल्तान गैरल नहीं मिल रहा है, आप यहाँ ट्राई करो। वीकडे में तो मेरे ख्याल से अगले दिन मिल जाएगा, वीकेंड में हो सकता है कि आपको कुछ वेट करना पड़े, लेकिन जो ट्रू wildlife फील आपको आएगी वो जब आप करोगे तो शायद आप मुझे thank you बोलोगे। तो चलिए अब आपको मैं safari दिखाता हूँ। दोस्तों सामने नज़र आ रहा है Red jungle fowl, ये जंगली मुर्गा बोलते हैं इसको।
हाँ
इसको आप और नज़दीक से देखो, बड़ा ही सुंदर होता है ये। ये दोस्तों हम जो safari स्टार्ट करके जा रहे हैं तो ये हमारा जो जिसमें हम रुके हैं फॉरेस्ट रेस्ट हाउस मोरघट्टी, वो बगल में दिख रहा है रूम। तो हम इस तरफ जा रहे हैं। ये पूरा कॉम्प्लेक्स है, इसमें कुछ फॉरेस्ट का स्टाफ भी रहता है। इलेक्ट्रिक फेंसिंग कवर्ड है, आप देख रहे हो इलेक्ट्रिक फेंसिंग लगी हुई है, ट्रांसफार्मर भी मेरे ख्याल से उसी के लिए लगाया है। और ये पीछे हमारे भारद्वाज जी बैठे हुए हैं।
हाँ, एक्चुअली
दोस्तों यहाँ पे सांबर डियर है, लेकिन बीच में पेड़ आ रहे हैं, काफ़ी स्टैग है उसका। और ये जो आप देख पा रहे हो ये पेड़ टूटे हुए हैं, ये सारे रोहिणी के हैं। जो हमारे जंगली रिजॉर्ट के सामने भी आप देखते हो ना, पूरा रोहिणी खाल एक गांव का नाम ही है कि इसी के नाम पे है। इससे नेचुरल सिंदूर बनता है। और ये जो पेड़ आप टूटे देख रहे हो, क्योंकि यहाँ पूरा जंगल ये रोहिणी का है तो उसके चलते हाथी की संख्या यहाँ पे ज़्यादा है। दोस्तों जो हाथी ये पेड़ तोड़ता है तो इससे जो घना जंगल होता है, हाथी को जंगल का मालिक क्यों बोलते हैं कि वो तोड़ देता है, पेड़ गिरा देता है, रास्ते बनते हैं, तो डियर की मूवमेंट का भी जरिया बनता है। क्योंकि बहुत ज़्यादा घना होगा तो डियर भी उसके अंदर जा नहीं पाता, उसके सींग फंस जाते हैं। tiger के बारे में मैंने आपको बताया, tiger बहुत ही सफाई पसंद जानवर होता है। वो जब चलेगा तो इस ट्रैक पे ही चलेगा, उसको नहीं पसंद कि उसके फर में कांटे लग जाए या इस पत्ते चिपक जाए। जब वो एम्बुश करेगा, जब वो किसी डियर के पीछे जा रहा है तब तो अंदर से जाएगा, छिप के जाएगा। ओपन में तो डियर नहीं मिल रहा, ओपन में तो डियर देख लेगा उसको। लेकिन जब वो खा पी के आराम से चलेगा, एक जगह से दूसरी जगह जाएगा, तो वो पसंद करता है इस रोड पे चलना, ना कि घने जंगल में। लेपर्ड को भी सफाई पसंद है, लेकिन लेपर्ड डरता है tiger से, तो वो इस रोड में चलने की जगह साइड साइड चलेगा झाड़ियों के अंदर से, इस रोड को ऐसे क्रॉस करेगा। कभी कभी चलता हुआ भी दिख जाएगा आपको, लेकिन tiger को किसी का डर नहीं होता। हालांकि tiger को भी हाथी का डर है, माना जाए या ना माना जाए, tiger कहीं ना कहीं हाथी से डरता है।
प्राय ग्रुप में होते हैं, बीस बीस का ग्रुप, तीस तीस का ग्रुप।
दोस्तों मरे हुए जानवर की स्मेल आ रही है, यहाँ पक्का tiger ने किल किया हुआ है।
और जो यहाँ के जंगल हैं इनका थोड़ा सा फ्लोरा रामनगर साइड के जंगल से अलग है। वहाँ साल के पेड़ बहुत ज़्यादा हैं, यहाँ रोहिणी के पेड़ बहुत ज़्यादा हैं। साल के भी हैं लेकिन आप देखोगे जो दूसरे पेड़, वेजिटेशन दूसरा है। Jim Corbett National park का बहुत बड़ा हिस्सा आता है पौड़ी गढ़वाल ज़िले में और थोड़ा कम हिस्सा आता है नैनीताल ज़िले में। तो जब आप रामनगर साइड बिजरानी वगैरह जोन में जाते हो तो नैनीताल ज़िला है, और जब आप ढिकाला में एंटर कर जाते हो तो ढिकाला जो है उसका गेट तो नैनीताल ज़िले में आता है, लेकिन जो ढिकाला फॉरेस्ट रेस्ट हाउस है वो भी पौड़ी ज़िले में आता है, जिस ज़िले में अभी हम चल रहे हैं। दोस्तों, जो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए जो सरकार कदम उठाती है उसमें एक कदम यह है कि वृक्षारोपण करना, कि जो जंगल है उनको घना बनाया जाए। और जो डी डिफॉरेस्टेशन हो गया, क्या है,
हॉर्नबिल, हॉर्नबिल मैंने बताया ना, हाँ मैंने बताया ना सर, हॉर्नबिल यहाँ पे काफ़ी मात्रा में है।
हॉर्नबिल कहाँ, रुको रुको, ग्रेट था कि ओरिएंटल पाइड था?
ओरिएंटल भी है, ग्रेट भी है सर यहाँ पे।
अच्छा, अभी कौन सा था?
हाँ ग्रेट, हाँ
ग्रेट था। अच्छा, ग्रेट हॉर्नबिल था लेकिन उड़ गया।
बिल्कुल बताएंगे सर, अभी आपको कोशिश पूरी करेंगे।
तो ये दोस्तों बेर के पेड़ है पहले, उसके पीछे जो यूकेलिप्टस है तो, और ये टेक्टोना ग्रैंडिस जो कि सागौन, तो ये गवर्नमेंट ने प्लांटेशन करा, जैसे खाली जगह मिल गई तो उस जंगल को घना कर दिया ताकि जानवरों के रहने के लिए, बर्ड्स के बैठने की जगह हो जाए, जानवरों के छिपने की जगह हो जाए।
हाँ हाँ शागौन
तो ये भी सरकार जो कदम उठाती है उसका पार्ट है। साल का पेड़ जो उगता है नेचुरली ही उगता है, उसका आप प्लांटेशन करोगे तो नहीं उगेगा, इसलिए सागौन, वो Red jungle fowl वहाँ से गया, इसलिए गवर्नमेंट सागौन के पेड़ लगाती है। ये दीमक की बाम्बी है, इसके बारे में मैंने बहुत सारी safari में बताया है कि इसके जितना ये ऊपर दिख रहा है इतना ही नीचे है। ये हेल्दी फॉरेस्ट की निशानी है, अगर किसी जंगल में है तो वो फॉरेस्ट हेल्दी है। और बाद में सांप भी इस पर कब्जा कर लेता है तो ये सांप की बाम्बी बन जाती है। भालू इसको तोड़ तोड़ करके खाता है और अपना जो उसका स्नाउट होता है, क्योंकि यहाँ पे स्लॉथ बेयर मिलता है, उसके स्नाउट से वो वैक्यूम बनाता है और सक कर लेता है अंदर की दीमक को।
जी
जब सक नहीं कर पाता डंडी डालता है, डंडी में जो दीमक चिपक जाती है उसको भी मुंह से चाट लेता है।
पीछे हमारा चार्ज किया था एलिफेंट ने पिछली safari पे, तो यहाँ तक आया था एलिफेंट हमारे पीछे पीछे, और जो आगे जहाँ से हम पे चार्ज किया वो मैं आपको आगे बताऊंगा।
हाँ हाँ, अच्छा, मतलब कितना, सौ दो सौ मीटर?
आगे एक रिवर है छोटी।
हाँ
हाँ सर इतना है।
अच्छा, तो कितनी स्पीड में वापस आए थे आप?
जी सर। सर स्पीड तो समझेगी, मतलब कुछ समझ में नहीं आया कि मतलब हम किस तरीके से गाड़ी बैक करें, मतलब ऐसा हो, मतलब इतना भयंकर वो था
अच्छा, हाँ,
जी
हमारे संग, मतलब चार्जिंग
तो जब गाड़ी बैक कर रहे थे तो पीछे मिरर में देख रहे थे कि मुड़ के देख?
नहीं चार्जिंग सर, जब चार्जिंग हुआ था तो सर बाहर निकाल के पीछे देख के आगे को कोई सीन ही नहीं था जी।
अच्छा अच्छा,
आगे तो जो गेस्ट थे वही देख रहे थे, और ना वो वीडियो भी नहीं बना पाए डर के मारे, इतना मतलब मोमेंट बहुत चार्ज जी बस सर पीछे बस।
हाँ, अच्छा अच्छा, हाँ, मतलब आप तो पीछे देख के, मतलब एक टायर पकड़ लिया होगा आपने, है ना, उसको देख के चल रहे होगे। अभी पश्चिम बंगाल में क्या हुआ, राइनो ने चार्ज किया, ड्राइवर ने ठीक से देखा नहीं है, वो गड्ढे
जी सर।
हम्म
में गिर गई गाड़ी।
सर बस मेन चीज़ यही होता है कि गाड़ा गाड़ी चलाते समय
हो हम्म
हाँ
आगे को तो हर कोई ड्राइवर गाड़ी चला लेगा, लेकिन जब
हाँ
हम्म पीछे।
किसी चीज़ से चार्ज होता है एकदम हड़बड़ाहट पे, तभी घबराना नहीं चाहिए।
हाँ हाँ
मतलब थोड़ा इस तरीके करो कि ताकि आपको टाइमिंग मिल जाए।
हम्म
हाँ।
जी सर, जब चार्ज हुआ था हम पे, मतलब पिछले साल वाला चार्ज, तो इतना भयंकर चार्ज था, मतलब तीन स्टेज जो safari आई थी हमारी, उन्होंने सिर्फ एक ही safari करी डर के मारे, एलिफेंट के चार्जिंग देख के।
अच्छा अच्छा, पहली safari में हाथी ने चार्ज कर दिया तो वो बस <laughs> गई नहीं।
जी बस उसके बाद safari नहीं करी उन्होंने कोई सी भी।
हाँ
तीन नाइट स्टे था, तीन नाइटों में कोई स्टे में कोई safari नहीं करी, खाली एक safari करी, उसमें चेकआउट जिस दिन हुआ उस दिन सीधे बाहर गए।
अच्छा हाँ। <clears throat> दोस्तों ये बात देखिए ना, अगर आप थोड़ा सा wildlife का नॉलेज रख के आओगे तो आप कभी डरोगे नहीं।
जी
ये एक पार्ट होता है जंगल के अंदर घूमने में जो खतरा है उससे कहीं ज़्यादा खतरा आपको हाईवे पे चलने पे है। एक गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, तो डरने वाली बात नहीं होती। हालांकि कई बार लेडीज़ बहुत ज़्यादा डर जाती हैं। लेडीज़ बोलने का मतलब मेरा ये नहीं है कि सारी डर जाती हैं, बहुत सारी तो wildlife लवर हैं, फोटोग्राफर बड़ी बड़ी हैं। सामने क्या है, लंगूर है,
लंगूर डियर भी है सर।
लंगूर डियर है बाहर,
डियर भाग रहे, डियर भाग क्यों रहा है?
वही देख के
वो गाड़ी गाड़ी को देख के ना।
नहीं हमारी गाड़ी देख के भाग रहा है, कोई और रीजन है?
हाँ जी, हमारी गाड़ी देख के।
कॉल तो हुई नहीं ना।
ना ना, कौन नहीं सर, हमारी गाड़ी को देख के।
लंगूर उछलने लगे ना,
हाँ।
हाँ अच्छा, उसके चलते भाग गए।
भागने शुरू हो जी।
तो दोस्तों wildlife आप एंजॉय करने आ रहे हो तो ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें कि हाथी ने चार्ज कर दिया। आज देखो जब हम आ रहे थे हाथी खड़ा था, हम देख रहे थे, स्टडी कर रहे थे, सारी बातें कर रहे थे, दूर था, उसने चार्ज किया, डर का तो नाम ही नहीं था। और उसके बाद भी हम safari करने निकले और हम तो चाह रहे हैं कि दोबारा मिल जाए और ऐसा हो जाए। डर कैसे होता है, जैसे मैं क्या कुछ है दोस्तों, ओ बहुत बड़ा स्टैग है, बहुत बड़ा स्टैग है, सांबर डियर का बहुत। ये देखिए कितना बड़ा स्टैग है, हमें देख रहा है। और ये बड़ा खतरनाक होता है दोस्तों, ये भी चार्ज कर देता है। इसके सींग आदमी को मार सकते हैं। और आप इसके क्लोजअप देखिए, ये सांबर है, हमें देख रहा है, इसके सींग देखिए, एंटलर्स बोलते हैं इनको। ये स्टैग है, मेल है, और इसको पकड़ने में लेपर्ड हिम्मत भी नहीं करेगा। इसका वेट होगा कम से कम तीन सौ किलो। और ये देखिए क्या शानदार तरीके से हमें देख रहा है। इसके कान भी देखिए हमारी तरफ हैं, क्योंकि ये क्या करता है, अब इसने गर्दन इधर करी क्योंकि पीछे से भी कुछ आवाज़ आ रही है, फिर इसने इधर मुँह कर लिया। ये अपने कानों को पीछे भी हिला सकता है, ये देखिए पीछे हिलाया इसने। आज सारे जानवर डेमो कर रहे हैं, जो मैं बोल रहा हूँ करके दिखा रहा है। तो जब इनको पीछे से खतरे का आभास होगा तो ये पीछे मुड़ के देखेंगे, नहीं तो अभी इसका सारा दिमाग हमारी तरफ है, ये हमको ही देख रहा है कि हम उसके लिए खतरा तो नहीं है। अब इसने राइट साइड में देखा, देखिए कितना मैसिव है, कितनी मोटी गर्दन, ये देखिए अब ये खाने लगा, बीच में इसने खाया थोड़ा सा और ये चल पड़ा। इसकी बॉडी देखिए, और जो कई लोग बारहसिंगा बोलते हैं, इसी से थोड़ा छोटा होता है, ब्राउन कलर में होता है। ये ब्लैकिश था ना, वो ब्राउन होता है बारहसिंगा। देखिए दोस्तों, आज ही ये पेड़ तोड़ा है थोड़ी देर पहले का, और ये हाथी के फुटप्रिंट्स हैं। ये आप देख रहे हो, ये जो है निशान दिख रहा है, ये हाथी का निशान है। यहाँ बहुत सारे निशान हैं। तो हाथी अभी तोड़ के, और रिसेंट है, अभी ही गया है। दोस्तों ये जो पत्थर आप देख रहे हैं, इसको हाथी फुटबॉल बना के खेलता है। ऊपर पहाड़ से ढकेल के लाया है, और यहाँ भी कभी सड़क के बीच में कर देगा, कभी साइड में कर देगा, तो ये उसको मज़ा आता है। तो ये गोल पत्थर है, यहाँ का नहीं है, ऊपर पहाड़ का है। और अभी आज यहाँ देख रहे हैं, हो सकता है ये पत्थर कल यहाँ पड़ा मिलेगा। हाथी जो भी आएगा थोड़ी देर इससे फुटबॉल खेलेगा। ये देखिए।